हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका मायसर्जी.com के इस चैनल पे और मैं हूँ आपका दोस्त और अपशुक्ला दोस्तों आपको मालूम है दुनिया में कितनी वेबसाइट्स हैं? 2 billion यानि 200 करोड़ वेबसाइट्स दुनिया में हैं लेकिन इसमें से जो active वेबसाइट्स हैं वो लगबग 2 करोड़ या उससे थोड़ी ऊपर तो इतनी सारी वेबसाइट्स दुनिया में कर क्या रहे हैं? किसी भी छोटे से छोटे बिजनस के चाहे एक small shop हो या कोई institution की website हो या एक बड़ी company की website हो आप देखो सभी को website की जरुवत होती है अपने आपको showcase करने के लिए अपने दुनिया में एक पहचान के लिए It is more than a visiting card ये आपके business को बताई नहीं रहा बलकि यहाँ पर ये business lab ही रहा है तो आप देखते हैं कि हर किसी business को चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो उसको website की जरुवत होती है और भी बहुत सारी कारण होते हैं जिसके कारण लोगों को अपने काम को शोकेस करने के लिए website की जरुवत होती है तो website का जो market है वो बहुत समय से बहुत अच्छा चला आ रहा है और आगे आने वाले कई वर्षों में भी इसका कोई replacement दिखाई देता नहीं है तो ये है safest career choice अगर आप software industry में कदम रखना चाहते हैं आप चाहते हैं कि एक अच्छे development की job आप करें तो ये वो sector है जिसमें आप कदम रख सकते हैं बिना डरे बिना हिच के क्योंकि इसमें career safe है और इसमें opportunities भी बहुत जबरदस्त हैं ये काम भी बहुत quality का है तो आप इसको अपना career चुन सकते अब आप में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जिनको website development का कोई idea नहीं है तो दोस्तों आज का वीडियो इसी के बारे में बहुत सारे लोगों को बहुत समय से ये प्रतीक्षा थी कि कब हम ये course लेकर आएंगे तो आज मैं इस course की announcement कर रहा हूँ course का नाम है Python for Web Using Django ये वो course है जिसकी मदद से आप Python Language की मदद से एक website develop कर सकते हैं और ये जो website development की पूरी प्रक्रिया है इसके लिए हम लोग एक framework यूज करते है जिसका नाम होता है Django जिसकी spelling D से start होती है लेकिन हम इसको प्रनाउस करते हैं Django ठीक है अब यहां तक की बात तो समझ मैं ही लेकिन आज के इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूँ तो आज के वीडियो में है इस पूरे course का overview वो सारी जरूरी बाते हैं जो जानने की जरूरत है इस course को स्टार्ट करने से पहले स्काइब कीजिए YouTube चैनल मायसरजी.com को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को तक कि कोई वीडियो आप से मिसना हो सबसे पहले तो मैं thank you बोलना चाहता हूँ उन सभी लोगों को और उसके बाद वो काफी समय से कह रहे थे कि एक नया advanced course आना चाहिए जो कि web application development से related हो python में ताकि वो अपने knowledge को आगे बढ़ा सके तो मैं भी बहुत समय से इस course को launch करना चाहिए रहा था और आज finally मैं बहुत खुशी के साथ ये announce कर रहा हूँ या python core कर रहा हो लेकिन उनने कभी website development जैसा project नहीं करा है तो मैं आपको बता दूँ कि first timer के लिए course ideal course है क्योंकि इस course में आपको चीज़ें बिल्कुल basic से सिखा ही जाएंगे कई लोगों को ये जानकारी नहीं होती क्योंकि इससे पहले उन्होंने website development से related कुछ भी सीखा नहीं होता है तो उन्हें पता नहीं होता है कि क्या-क्या सीखना पड़ेगा तो आप बिल्कुल निश्चनत रहें इस पूरे course में वो सारी minimum चीज़ें सिखा ही जाएंगी तो जिन लोगों को कोई website का idea नहीं है निश्चनत रहें this is the course for you आप में से कई सारे लोग होंगे जिन्होंने पहले website शायद बनाई हो लेकिन framework पे कभी काम नहीं किया हो और framework के बारे में उन्हें अंदाजा नहीं हो कि ये framework क्या होता है दोस्तों ये वो course है जिससे आप पहली बार कोई framework सीख सकते हो यानि अगर आपने आज तक कोई framework नहीं सीखा है तो ये वो course है जिसमें आप framework easily समझ सकते हो कि वो क्या चीज़ है फिर भी मैं आज आपको overview देते वद ये बतायता हूँ कि एक framework में बहुत सारे features होते हैं करेंगे अपने code को बहुत proper तरीके से distribute करेंगे वो सारी बातें एक guideline के तहत होती है जिसको ये जैंगो framework अपनाता है जिसको हम बोलते है MVT जिसके बारे में हम detail में इस course में पढ़ने वाले हैं तो ये एक बहुत जरूरी चीज़ होती है industry में जब software development करते हैं ताकि easily develop हो जाए उसको maintain करना बहुत आसान हो जाए बहुत सारे features दूसरी जो important बात होती है वो ये कि कोई भी framework आपको बहुत सारा ready-made code पहले से provide कर रहा होता है जिससे कि आपका जो development की प्रक्रिया वो बहुत आसान हो जाती है अकसर हम जो projects बनाते हैं जो software हम बनाते हैं उसमें कुछ commonly चीज़ें होती हैं जो हर project में use हो रही होती है ऐसी कुछ चीज़ें ये पहले से framework आपको provide कर देता है जिससे कि आपको वो पूरा कुछ scratch से बनाना नहीं पड़ता तो आपको कम coding में maximum result मिल रहा होता है तो framework क्या है ये आपको एक idea लगा है लेकिन Django framework में क्या-क्या कमाल के feature से वो सब तो आप आगे देखने ही वाले हैं इस पूरे course में हम लोग Django का installation से लेके एक पूरी Django का use करके एक website बनाने तक चीज़ें सीखेंगे हर वो जरूरी चीज़ जो आपको आना चाहिए वो इसमें cover up करेंगे और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर पूरा के पूरा जो course है वो हिंदी में है यानि जिस तरह से मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ पूरा course हिंदी में रहेगा ताकि वो लोग जिनको हिंदी में जल्दी समझ में आता है वो लोग इस course का लाप्स ले सके क्योंकि हिंदी में courses बहुत कम available हैं और जो है वो भी up to the mark अगर आपको नहीं लग रहे हैं तो ये है ideally आपके लिए course आपको ये भी में बता जायता हूँ कि इस पूरे course में हर video lesson के साथ साथ आपको मिलेगी एक PDF फाइल जिसमें होंगे notes यानि जो कुछ पढ़ाया जा रहा है उसको आप अगर notes नहीं भी कर पा रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है उसके पूरे notes बना कर मैं आपको provide कर रहा हूँ ये notes English में होंगे लेकिन वो बहुत ही basic English language होगी क्योंकि ये notes बने हैं उस video content के आधार पे ही तो जो video में मैंने समझाया है वही चीज मैंने notes में लिग दी तो आपको समझने में कहीं पर भी कोई problem नहीं आएगी इसके लावा कई लोगों को ये भी पूछना होता है कि क्या इस course के completion पर certificate मिलेगा yes ये course के completion पर आपको मिलेगा certificate क्योंकि ये my surgy का certificate है और बहुत no name हो चुका है my surgy तो कई सारी companies में जब आप apply करेंगे तो वो लोग पहले से जानते होंगे कि what is my surgy अगर आपने my surgy से क्या क्या पढ़ाया जाएगा पूरी detail कहां से मिलेगी तो आप बिलकुल निश्यनत रहें आपको जाना है मेरी website premium.mysurgy.com पर ये वो website है जहां पर ये पूरा course मिलेगा lesson by lesson तो कितने lessons हैं हर lesson में क्या content है वो आप देख सकते हैं और आप उनके title से अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या topics में वहां cover करने वाला हूँ पहले आप पूरी चीजने देख लीजे ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि इसमें total कितने lessons हैं क्या क्या topics cover होने वाले हैं पूरा syllabus का आपको अंदाजा हो जाएगा क्या इसमें features हैं क्या क्या facilities आपको मिलेगी उसका आपको अंदाजा हो और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि अगर आप लोगों ने इसके पहले Python Core नहीं पढ़ा हुआ है यानि Python for beginners का course नहीं करा है तो पहले आप उस course को जरूर कर लीजे अगर आप ने Python इससे पहले नहीं पढ़ी है तो ये course जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ Python for web using Django ये directly आप नहीं कर सकते इसके लिए आपको Python Core का knowledge होना चाहिए वो कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं है और उसका course भी available है उसका link आपको description में मिल जाएगा अगर आप ये video YouTube पर देख रहे है तो आप description में जाएए वहाँ पर देखिए एक link लिखा हुआ है premium.mysergy.com ये again व तो ये दोनों course हैं लेकिन पहले आपको करना है Python for beginners अगर नहीं किया है तो और अगर आपको Python Core आती है तो आप directly आ सकते है Python for web using Django के course पे दोनों ही course में certificates मिल रहे हैं आपको दोनों ही course में आपको जो content है वो Hindi में provide किया जा रहा है अब ये भी हो सकता है कि इतना सब बताने के बाद भी आपके कुछ doubt हो सबसे important doubt कि क्या ये course free है या paid है तो obviously ये course paid है देखिए मैंने Python core का जो course है वो भी paid रखा था लेकिन आपको मालूम है उसके charges बहुत कम थे और आप लोगों ने उसको पसंद भी किया अगर pay करने के बाद भी आपको satisfaction हो रहा है इसका मतलब content आपको कुछ extra देने की कोशिश करिए तो ये course के बारे में जो भी बातें आप जानना चाहते हैं पहले आप premium.mysergy.com पे visit करिए इस course के पूरे description को पढ़ लीजे ताकि आपको समझ में आ जाए कि course content और features क्या है और इसके fees क्या है लेकिन ये सब पढ़ने के बाद भी अगर आपकी दिमाग में कुछ doubt रह जाता है तो आप इसी वीडियो के comment section में अपना doubt लेकिए मैं पूरी कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आपको reply करने की ताकि आपको कोई भी doubt है तो पहले वो clear हो जाए अब कई लोग ये भी बोलेंगे कि sir ये वाला जो course है ये आपने free क नहीं ही रखा तो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि मैंने हमेशा इस बात को बोला है कि YouTube पे जब हम कोई course learn कर रहे होते हैं तो हमें distraction बहुत होता है क्योंकि यहाँ पर वीडियो के suggestions में आपको कई सारे दूसरे वीडियो भी दिखते जाते हैं जिससे कि आपका time होता है खराब और इसी लिए हमने बनाया है premium.mysergy.com यह वो platform है जहाँ पे सिर्फ आप course सीखेंगे और कोई distraction नहीं होगा साथ ही साथ यहाँ पर मिलता है आपको discussion forum और discussion forum में आप अपने questions discuss कर सकते हैं और जितने भी learners हैं including me हम सब मिलके उन questions को solve करने की कोशिश करते हैं तो कोई भ होता है कि आपको एक benefit भी मिलता है support भी मिलता है कहीं पर आपको कुछ doubt आ रहा है तो आप clear कर पाते हो और सबसे बड़ी बात जो मझे लगती है कि वो distraction नहीं होना आपके time को बहुत save कर देता है और जब बात होती है कि premium course provide कर रहा हूं तो उसमें quality भी मैं पूरी कोशिश करत है इसलिए मैं कोई price यहां पर quote नहीं कर रहा हूं आप लोग इस website पर जाए premium.mysergy.com पर वहाँ पर price देखिए कि आज इसकी price कितनी है क्योंकि price कम जादा हो सकती है according to the demand अगर मुझे ऐसा लगेगा कि कहीं पर price कम की जा सकती है तो वहाँ पर price में जरूर कम करता हूं लेकि जो भी price की बाते हैं वो आप इधर comment में मत पूछिए आप उसको देखिए इस website पे premium.mysergy.com तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इस course का overview समझ में आ गया होगा purpose समझ में आ गया होगा अब आप इस course को enjoy करिए और अगर कुछ बात पूछने की है तो आप comment section में कर दो कर दो आप आप